हेलो एवरीवन, मैं राहुल सिंघई आप सभी का स्वागत करता हूं definitesuccess Pathshala पर। और आज के इस वीडियो में हम अपना चैप्टर development कंटिन्यू करने वाले हैं। लास्ट वीडियो में हमने ये देखा था कि भाई अलग-अलग लोगों के लिए development goals अलग-अलग होते हैं, और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उन सभी की लाइफ सिचुएशंस अलग-अलग हैं, ठीक है। लेकिन क्या कुछ ऐसी चीजें हैं जो सभी को चाहिए? क्या कुछ कॉमन गोल्स हैं क्या सभी के? तो आज के इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि लोगों के कुछ कॉमन गोल्स भी होते हैं। ऐसा नहीं है कि सारे गोल्स डिफरेंट हैं, कुछ कॉमन गोल्स भी होते हैं। तो आइए देखते हैं क्या कॉमन गोल्स होते हैं। तो सबसे पहला एक कॉमन गोल हम देखते हैं ज़रा, जो हम हमेशा से देखते आए हैं और आप भी जानते हैं कि भैया हर किसी को एक चीज़ चाहिए, वो है पैसा, है ना। तो वो जो हमने टेबल देखी थी उसमें हम ये देख रहे थे कि हर व्यक्ति किसी ना किसी तरीके से पैसा तो चाह ही रहा है, है ना। जैसे कि कुछ लोग जो थे वो रेगुलर वर्क की बात कर रहे थे कि उनको रेगुलर वर्क मिलना चाहिए। कुछ लोग बेटर वेजेस की बात कर रहे थे। कुछ कह रहे हैं कि वो जो भी चीज़ें बेच रहे हैं उनका डिसेंट प्राइस उनको मिले, जैसे कि क्रॉप्स होगी, है ना। तो इन सब चीज़ों से हमें एक चीज़ समझ में आ रही है कि हर एक व्यक्ति क्या चाहता है, मोर इनकम। तो एक पहला कॉमन डेवलपमेंटल गोल हमको मिल जाता है। हर एक व्यक्ति ये चाहता है कि उसकी इनकम बढ़े, ज्यादा से ज्यादा वो पैसा कमा सके, है ना। तो एक कॉमन गोल ये हम सभी जानते हैं, पैसा तो सबको चाहिए भाई, किसको चाहिए किसको नहीं चाहिए पैसा? कौन ऐसा है जो बिना पैसे के चलेगा भाई? जिसके पास नहीं है उसको चाहिए ही, और जिसके पास है उसको और ज्यादा चाहिए। पैसा तो चाहिए ही चाहिए। तो ये तो एक कॉमन गोल होता ही है, चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब हो, हर किसी का एक कॉमन गोल है। लेकिन इसे हम मटेरियलिस्टिक गोल की कैटेगरी में रखते हैं। मटेरियलिस्टिक मतलब क्या होता है? ऐसी चीजें जैसे पैसा हो गया है ना, पैसा या पैसे से जो चीजें खरीदी जा सकती हैं उनको हम कहते हैं मटेरियलिस्टिक चीजें, ठीक है। तो ये मटेरियलिस्टिक गोल हो गया। लेकिन कई बार मटेरियलिस्टिक से ज्यादा नॉन मटेरियलिस्टिक चीजें हमारे लिए इंपॉर्टेंट होती है। जैसे कई लोग क्या चाहते हैं, सम्मान। हर कोई चाहता ना कि मेरी इज्जत करो भाई, ओ इज्जत चाहिए, इज्जत, ढंग से बात करना नहीं तो छोड़ूंगा नहीं, है ना, उंगली मत दिखा देना, होता है ना भाई। तो रिस्पेक्ट चाहिए होती है, रिस्पेक्ट ऑफ अदर्स एक गोल होता है। सिक्योरिटी हर किसी को चाहिए, कोई ऐसा नहीं है जिसको सिक्योरिटी नहीं चाहिए, तो एक कॉमन गोल होता है सिक्योरिटी। फ्रीडम, इसके लिए तो लड़ाइयां लड़ ली भाई हमने, आज़ादी की लड़ाई लड़ी ना फ्रीडम के लिए, हमने नेशनल मूवमेंट चलाए हमारे यहाँ पर, है ना। तो फ्रीडम ये भी हर किसी को चाहिए होता है, इसी की तो लड़ाई है। सास और बहू के बीच भी यही लड़ाई है, बहू बोलती है मुझे आज़ादी चाहिए, सास बोलती है नहीं दूंगी।
तो भाई फ्रीडम चाहिए, है ना। तो ये भी एक कॉमन development गोल होता है। और इक्वल ट्रीटमेंट ये भी चाहिए। हर किसी को लगता है कि मेरे साथ भी ऐसा व्यवहार किया जाए जैसा दूसरे के साथ किया जा रहा है, अच्छा यदि हो रहा है तो, है ना, बुरे में कोई नहीं चाहता, ठीक है। जैसा दूसरे के साथ अच्छा व्यवहार हो रहा है वैसे ही मेरे साथ भी अच्छा व्यवहार होना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ कॉमन गोल्स होते हैं, ठीक है। अब यहां ध्यान से देखना भाई, इन सबको यदि हम देखें तो लोग ये कहना चाहते हैं कि हमारे साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, ठीक। तो ये सभी इंपॉर्टेंट गोल्स हैं कि नहीं है? बिल्कुल है भाई। तो हमको कुछ कॉमन गोल्स मिल गए लोगों के, ठीक है। तो यदि आपको क्वेश्चन आ जाए write some common goals of the people, common developmental goals of the people, तो उसमें आप लिखेंगे income, security, equal treatment, respect of others, freedom, ये सब हमारे कॉमन गोल्स होते हैं, ठीक है। ये इनमें से कुछ मटेरियलिस्टिक हैं और कुछ नॉन मटेरियलिस्टिक हैं, ठीक है। तो ये सभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। और कई बार जो नॉन मटेरियलिस्टिक गोल्स होते हैं वो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, यानी कि जो हमारी इनकम की बात होती है या कंजम्पशन की बात होती है, इन्हें हम मटेरियलिस्टिक गोल्स कहते हैं। और कई बार ये मटेरियलिस्टिक गोल्स के कंपैरिजन में नॉन मटेरियलिस्टिक गोल्स जो होते हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे लिए, क्योंकि हमारी जो लाइफ है वो सिर्फ पैसे पर डिपेंडेंट नहीं है, सिर्फ मटेरियल थिंग्स पर डिपेंडेंट नहीं है। हमारी जो लाइफ है वो नॉन मटेरियलिस्टिक थिंग्स पर भी डिपेंड करती है, ठीक है। और यदि इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल आपको देखना है तो वो है फ्रेंडशिप। हम अपने फ्रेंड्स के बिना नहीं रह सकते। हमारे अंदर जो कुछ भी होता है ना भरा हुआ रहता है, वो सब जाके किसके ऊपर निकलता है? दोस्त के ऊपर निकलता है। वो कहते हैं एक बहुत पुराना डायलॉग है, दुनिया के सारे रिश्ते हम पहले से अपने साथ पैदा होते ही लेकर आते हैं, सारे रिश्ते बोलते भगवान बनाता है, सिर्फ एक दोस्ती का ऐसा रिश्ता है जो हम खुद बनाते हैं, अपने दोस्त हम खुद चुनते हैं। तो बहुत वाइजली अपने दोस्त चुनिएगा, क्योंकि ये दोस्त जो है ना ये आपको बहुत आगे भी ले जा सकते हैं और आपको बर्बाद भी कर सकते हैं। लेकिन दोस्त होने चाहिए जीवन में, बिना दोस्तों के जीवन नहीं चलेगा, क्योंकि परिवार में जो भी समस्याएं आएंगी उन सारी समस्याओं का समाधान ये ज्ञानी पुरुष ही देते हैं हमको भाई। तो इन दोस्तों को भूलना नहीं है, इनके साथ रहना है, बहुत अच्छे दोस्त बनाना है। तो ये नॉन मटेरियलिस्टिक थिंग है ना, पैसे से दोस्ती नहीं खरीदी जा सकती। पैसे से लोग आपके आगे पीछे जरूर घूमेंगे, बहुत सारे लोग आपके आगे पीछे घूमेंगे, लेकिन वो दोस्त नहीं होते हैं, वो चापलूस होते हैं, है ना। एक अच्छा दोस्त बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति होता है आपके जीवन में, इसलिए अच्छे दोस्त बनाइए। दोस्ती पैसे से नहीं खरीदी जा सकती। तो ये नॉन मटेरियलिस्टिक थिंग, इससे हमको समझ में आ जाता है कि सिर्फ मटेरियलिस्टिक चीज़ों का हमारे जीवन में रोल नहीं है, नॉन मटेरियलिस्टिक चीज़ों का भी हमारे जीवन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। होता है ना भाई?
अब इसको और अच्छे से समझने के लिए हम कुछ और एग्जाम्पल्स लेंगे, है ना। एक छोटा सा पॉइंट यहाँ पर रहता है कि जो ये नॉन मटेरियलिस्टिक थिंग्स की हम जो बात कर रहे हैं, ये कई बार इनको हम इग्नोर कर देते हैं, है ना, क्योंकि इनको मेजर नहीं किया जा सकता। कौन सा व्यक्ति आपका कितना अच्छा दोस्त है ये मेजरमेंट कर सकते हैं क्या, कोई स्केल है क्या इसको मेजर करने के लिए? तो कई बार क्या होता है, ये चीज़ें जिनको हम आसानी से मेजर नहीं कर सकते हैं तो लोगों को लगने लगता है कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, हम उनको इग्नोर करने लगते हैं। लेकिन हमको ये ध्यान रखना है कि भाई ऐसा नहीं है कि जिस चीज़ को हम मेजर नहीं कर सकते वो इम्पोर्टेंट नहीं है, जिस चीज़ को मेजर नहीं कर सकते वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। लाइक रिस्पेक्ट आप मेजर नहीं कर सकते, फ्रेंडशिप आप मेजर नहीं कर सकते, फ्रीडम आप मेजर नहीं कर सकते कि आपके पास कितना है कितना नहीं है कितना और चाहिए, मेजर नहीं कर सकते इन चीज़ों को। तो जो चीज़ें मेजर नहीं कर सकते वो भी हमारे लिए रिक्वायर्ड बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ और एग्जाम्पल्स के थ्रू हम समझते हैं कि कैसे हम पैसे के अलावा और भी बहुत सारी चीज़ों के बारे में सोचते हैं, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल लिया हमने कि मान लीजिए आपको किसी दूर दराज के इलाके में बहुत अच्छी जॉब मिल रही है। बहुत अच्छी जॉब का मतलब अभी मेरे साथ मेरा था कि सिर्फ पैसा है ना। तो मान लीजिए कि आपको एक जॉब मिल रही है बहुत दूर दराज के इलाके में, अच्छा पैसा मिल रहा है, लेकिन ये जॉब को एक्सेप्ट करने से पहले हम बहुत सारी चीज़ों पर फोकस करते हैं। इनकम पर तो फोकस होता ही है, लेकिन इनकम के अलावा हम क्या देखते हैं भाई, हमारी फैमिली के लिए क्या फैसिलिटीज़ होंगी, वर्किंग एटमॉस्फेयर कैसा है वहाँ पर, कुछ सीखने की अपॉर्चुनिटी है कि नहीं है। मान लो पैसा बहुत अच्छा मिल रहा है लेकिन ये सारी चीज़ें नहीं हैं, तो हम बहुत सोचेंगे जाने से पहले। बहुत रेयर ऐसा होता है कि ये सब चीज़ें नहीं है, सिर्फ पैसा मिल रहा फिर भी हम चले जाएं। ऐसे ही देखते हैं एक दूसरा केस देखते हैं, अनदर केस हम क्या लेते हैं कि एक जॉब है जहां पर आपको पैसा बहुत अच्छा नहीं मिल रहा है, कम पैसा मिल रहा है, लेकिन रेगुलर जॉब है, यानी रेगुलर एम्प्लॉयमेंट है एंड सेंस ऑफ सिक्योरिटी है, यानी जॉब सिक्योरिटी है कि आपकी नौकरी जाएगी नहीं। जैसे होता है ना प्राइवेट कंपनी में पता चला बहुत पैसा मिल रहा है लेकिन जॉब सिक्योरिटी नहीं है, सरकारी में बोले कम पैसा मिल रहा है लेकिन जॉब सिक्योरिटी है, इसीलिए तो लोग सरकारी नौकरी के लिए मरे जा रहे हैं, भले ही कम से कम ज़्यादा लोगों को नहीं मिल पा रही, कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है, है ना। क्यों जा रहे हैं? जॉब सिक्योरिटी मिल रही है उनको वहाँ पर। तो कई बार हमारे लिए पैसे से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, रेगुलर जॉब या जॉब सिक्योरिटी होना। और भी एग्जाम्पल लिए जा सकते हैं। एक और जॉब का एग्जाम्पल ले लेते हैं कि भाई जहाँ पर बहुत हाई पेमेंट मिल रही है लेकिन यहाँ पर जॉब सिक्योरिटी नहीं है, ठीक है, एंड अपनी फैमिली के लिए भी टाइम नहीं निकाल पा रहे अपन, पैसा बहुत मिल रहा है लेकिन जॉब सिक्योरिटी नहीं, कभी भी निकाला जा सकता है, और फैमिली के लिए टाइम नहीं निकाल पा रहे अपन, तो हम क्या करेंगे भाई, करेंगे क्या ऐसी जॉब? बिल्कुल नहीं करेंगे, ऐसी जॉब बिल्कुल नहीं करेंगे। हमको क्या चाहिए? हमको सिक्योरिटी चाहिए, जॉब सिक्योरिटी, और अपनी फैमिली को टाइम भी देना है, ठीक है, इसलिए इस तरीके की जॉब हम नहीं करेंगे। तो development के बारे में जब हम सोचते हैं तो यहाँ इस इन एग्जाम्पल से हमको क्या समझ में आता है कि लोग जब development के बारे में सोचते हैं तो वो एक चीज़ के बारे में नहीं सोच रहे हैं, मल्टीपल चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं, एक से ज़्यादा चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है ना। तो एक से ज़्यादा चीज़ें माने कि मिक्स कर दिया उन्होंने। तो development क्या है? कोई एक चीज़ है क्या? बिल्कुल नहीं। सिर्फ एक चीज़ मिल जाना development नहीं है। development मतलब मिक्स ऑफ गोल्स। हमारे बहुत सारे गोल्स होते हैं और वो सारे गोल्स जब फुलफिल हमारे होने लगते हैं तो हम कहते हैं कि development हो रहा है, ठीक है। तो development के लिए इसलिए हम क्या बोलते हैं, development क्या होता है? development मतलब मिक्स ऑफ गोल्स। क्लियर है ये चीज? तो हम बहुत सारे गोल्स जब हमारे एक साथ सारे फुलफिल होने लगते हैं तब development की बात करते हैं। और अच्छे से एग्जांपल देख लेते हैं। हम विमेन का एग्जांपल लेते हैं यहाँ पर कि जो विमेन वर्क करती हैं, पेड वर्क में इन्वॉल्व होती हैं जो विमेन, उनकी डिग्निटी ज्यादा होती है अपनी फैमिली में और उनका जो सोसाइटी में एक स्टेटस होता है वो बढ़ जाता है, ठीक है। इसका उल्टा भी होता है, जिन घरों में विमेन की रिस्पेक्ट की जाती है वहां पर क्या होता है कि वो हाउस वर्क शेयर तो करती हैं, साथ ही उनकी ग्रेटर एक्सेप्टेंस होती है when they are working outside. ये सारी चीजें भी होती हैं, होता है ना। तो यहां पर देखो उनको क्या चाहिए, घर में रिस्पेक्ट भी चाहिए, घर के बाहर काम करना भी चाहिए, साथ में डिग्निटी बाहर भी चाहिए, घर में भी चाहिए, और साथ ही जॉब सिक्योरिटी भी चाहिए, है ना। तो यानी कि जहां पर विमेन को सिक्योर एटमॉस्फेयर मिलेगा वहां पर वो अच्छे से काम कर पाएंगी कि नहीं कर पाएंगी, है ना। तो एक सेफ और सिक्योर एनवायरनमेंट जो है वो क्या अलाउ करेगा कि जो विमेन है वो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट जॉब्स करें या अपना खुद का बिजनेस चलाएं, ठीक है। तो यहां से हमको क्या समझ में आ गया कि developmental goals that people have are not only about better income. सिर्फ इनकम ही उनका एक गोल नहीं होता है, बल्कि कई अदर चीजें होती हैं हमारी लाइफ में जो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। और ये सभी इनकम के अलावा, जैसे हमने पढ़ा security, freedom, respect, equal treatment, friendship, ये सारे हमारे डेवलपमेंटल गोल्स होते हैं, ठीक है। तो ये हैं हमारे income and other goals, ठीक। तो ये कुछ कॉमन गोल्स हैं जो हर व्यक्ति के होते हैं, ठीक है। ये हमने इंडिविजुअल लेवल पर बात करी, लेकिन व्हाट अबाउट नेशन? क्या नेशन, नेशन का भी इसी तरीके से बहुत सारे अलग-अलग गोल्स होते हैं? अब हमको इसी पर चर्चा करनी है, इस बारे में हम चर्चा करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.